उठाने से पूर मेरे एक प्रश्ण पर चिंतन अवश्य कीजिए यदि मैं आपसे कहूँ जो अश्वत थामा मरा है वो वास्तव में आपका पुत्र नहीं एक हाती है तो क्या आपका जीवन आपको पुना मधुर प्रतीत होने लगेगा क्या आपका हृदे फिर से करुणा से भर जाएगा यदि आज आपके पुत्र की मृत्यू नहीं हुई तो कल होगी विश्व में कौन अमर हैता है गुरुद्रोन किन्तु वास्तविक प्रश्ण तो ये है कि आपके जीवन के सुख्दुख आशा निराशा ग्यान अग्यान क्या सब कुछ केवल आपके पुत्र से बंदे क्या आपके जीवन का दूसरा कोई मूले ने क्या आपकी सारी शक्ति सारा ग्यान केवल आपके पुत्र के लिए पुश मेरे कारण वो संसार में आया उसने मुझे सुख सम्मान और सने दिया मेरे लिए जीवन में उस से अधित मैंत अपका कोई नहीं क्या स्वतेख किता अपने पुत्र से अधित प्रेम नहीं करता तो विचार कीजिए गुरुद्रोन जिस पुत्र के प्रतियाब को इतना अधिक प्रेम उसे वास्तव में आपने क्या दिया संपती दी, सुक दिये, गाज्या दिया संसकार दिये विद्या दी धर्म का ग्यान दिया गुरुदे क्या आप उसे कुछ भी ऐसा दे पाए जिससे उसे आपके रक्षा की आवे शक्ता ही ना मैं मानता सब अर्जुन तथा अंगराज कर्ण की भांती महान योधा नहीं बन पाते किन्तु आप अपने पुत्र को उचित निर्णे लेने का शिक्षन तो दे ही सकते थे यदि आपने ऐसा किया होता तो आज आपका पुत्र धर्म का शक्तु नहीं होता और आपको भी अधर्म के पक्स में रहे कर युद नहीं करना पड़ता मैं मानता सब अर्जुन तथा अंग राजकर्ण की भांती महान योधा नहीं बन पाते किन्तु आप अपने पुत्र को उचित निर्णे लेने का चिक्षन तो दे ही सकते थे यदि आपने ऐसा किया होता तो आज आपका पुत्र धर्म का शत्रू नहीं होता और आपको भी अधर्म के पक्ष में रहेकर युद नहीं करना पड़ता मैं अपने पुत्र अश्वथामा को थारे सुक देने की इच्छा रखता था वासुदेव मेरे पुत्र अश्वथामा के पती मेरे मन में प्रेम के कार्ण कि प्रेम तह उन्नती देता है उछे तनुछित का ज्यान देता है गुरुदेव कि प्रेम होता तो आप भी अधर्म से नहीं बंधते और आपका पुत्रCr भी अधर्म से चूप जाता है वास्तव में यह प्रेम नहीं आपके मन का मोः है कि प्रेम और मोह के बीच क्या भेध होता है किया आपने कभी विचार किया है कि प्रेम से ही तो मोह का जैनम होता है वासुखेश कि प्रेम का जन करुणा से होता है और मोह का जन महमकार से प्रेम कहता है कि मेरे पुत्र को कि प्रेम के प्रेम के देता है कि मुझे अपने पुत्र को पर गर्व और मोह कहता है कि मेरे पुत्र को मुझ पर गर्व कि प्रेम मुझे देता है गुरुदेव मुख बांधता है प्रेम धर्म है गुरुदेव और मुख कि मुख बधर्म आपने अपने पुत्र को आटे का घोल पीते देख अपनी साधना भंकर दी थी उसके स्थान पर अपने पुत्र को आटे के घोल से शंटोष मानने की शिक्षा दी होती, अपनी साधना भंग करने के स्थान पर उसे संघर्ष करके कुछ प्राप करने का शिक्षन दिया होता, तो क्या आज आपकी सिती कुछ भेन नहीं होती? अपने पुत्र का भविष्य उज्वल बनाने के प्रयासों में आप उसके चरित्र को उज्वल बनाना भूल ही गए आपके मोह के कारण उसके जीवन से धर्म नश्ट हो गया लोग, भय और लालसा का शिक्षन दिया आपने उसे और स्वैम भी उसी मोह के कारण वास्तव में आप गुरू तो कभी बन ही नहीं पाए केवल शिक्षक बनकर रह गए आप ऐसा क्यों कह रहे हैं वासुदेव मैंने तो अपने संपूर जीवन में अपने सारे शिश्यों को संपूर निश्ठा से उत्तम बनाने का प्रयास किया है गुरू वो होता है जो विद्या का दान देता है विद्या का वेपार नहीं करता इसलिए गुरू को अपने सिश्यों सक्ष्णा की आशा को ती मूले की नहीं किंतु आप ने अपने अमूले ग्यान का मूले निश्ठ कर दिया अपने ज्यान के बद्दे में अपने शिष्चों से प्रतिशोद मांगर आपने नाकेवल अपने जीवन में विष्ख भोल दिया अपि तु अपने शिष्चों के जीवन में भी विष्ख भोल दिया और ये सब आपके मुह और हमकार के कारण हुआ आप गुरु नहीं हैं दुणाचारे जिस वेक्ति के हृदे में हमकार और मन में मोह थता लालसा हूती उसके हाथों धर्म का कार रे तो हो ही नहीं सकता इस लिए महर्शी भरद्वाज के पुस्क्र जैसे बार्ड में डूपता हुआ वेक्ति किसी ब्रिक्स को पकड़ कर तो एन की रख्षा करता है वैसे ही इस अंच समय में धर्म को पकड़ लीजी आज तमे है उचे दमिन्ने लेने का मोह का त्याग कीजी मैं इसी एक्षन आपके प्राण ले सकता हूँ किन्तु मेरी एक्षा है कि आप जीवन में एक उचे थनिर्ने तो एम ले कि अधात करें हैं याँ मेरा ही दोष था कि मेरे पुत्तर अश्वतामा को दंद प्राप्थ हुआ अब समय आ गया है कि मुझे भी तंद प्राप्थ हुआ कि अधात करें याँ प्राप्थ हुआ झाल